ओके, रेडी है? तो चलिए बच्चों, आज हम लोग जो शुरू करने वाले हैं, ये हमारी जो क्लास है, <clears throat> ये आज हम लोग पढ़ेंगे Geography ऑफ बिहार, और उसमें भी कौन सा इसका point, physical division. Physical division को आज पढ़ने वाले हैं हम लोग। यहाँ पे हिंदी में लिखी हुई है बिहार का भूगोल और भौतिक विभाजन। तो भौतिक विभाजन हम लोग शुरू करेंगे, उससे पहले मैं बता दूं, ये हमारी बिहार स्पेशल की दूसरी क्लास है और दूसरी क्लास में भी हम लोग बिहार के बारे में पढ़ने वाले हैं और एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस यहाँ से बनते हैं आपके Paper में। तो एक एक पॉइंट जो भी इसमें आएगा वो इम्पॉर्टेंट रहेगा। आज रात 10 बजे या 11 बजे तक, नहीं तो कल सुबह तक आपको इस वाली वीडियो की पीडीएफ कॉपी मिल जाएगी। आप उससे रिवीजन करके सारे के सारे एक्सपेक्टेड क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट पॉइंट को आसानी से देख सकते हैं। ये सारी के सारी वीडियोज़ लाइव हमारे NixTheTricks YouTube चैनल पे भी स्ट्रीम होती है और साथ साथ हमारे टीचमेंट के ऐप पे भी इंस्टॉल मतलब आपको मिल जाएगी। तो आप जहाँ से चाहो, जहाँ आपको अच्छा लगे वहाँ आप वीडियो देख सकते हो। NixTheTricks पे वन के में मतलब दस अस्सी पे में आपको स्ट्रीम मिलेगी, तो यहाँ की क्वालिटी अच्छी रहेगी इन कंपैरिजन हमारे टीचमेंट से, क्योंकि टीचमेंट में हाई रेजोल्यूशन की वीडियो नहीं सेव होती है। तो चलिए हम लोग कंटेंट को शुरू करते हैं। नीचे हमारे सोशल लिंक्स हैं, आप सोशल लिंक्स से हमसे कनेक्ट भी हो सकते हैं। Whatever that is Facebook और टेलीग्राम, व्हाट्सएप, जहाँ से चाहो आप मेरे से कनेक्ट हो सकते हो। तो बिहार का भौतिक विभाजन शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये हमारे हिंदुस्तान का मैप है, जिसमें हमारे बिहार का पोजीशन आप देख रहे हो। बिहार हमारा यहाँ पर है और बिहार जो है हमारा वो इस वाले को मैंने क्या किया है, यहाँ पे एक्सटेंड करके आपको दिखाया है। यहाँ पे आपको अच्छे से दिख रहा होगा। ये मैप आपको आपके नोट्स में भी मिल जाएगा। नोट्स में वाला जो मैप आपको मिलेगा वो हाई डेफिनेशन में रहेगा, उसके क्वालिटी में आपको कहीं से कमी नहीं मिलेगी। और ये आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो हमारा क्या है, वो है Physical Division ऑफ बिहार। देखो English और हिंदी दोनों में है, इसलिए ध्यान दीजिएगा। Bihar can be divided into three parts from the point of view of physical structure. देखो जो भौतिक विभाजन होता है उस अनुसार देखा जाए तो बिहार को तीन विभिन्न भागों में डिवाइड किया जा सकता है। ये कौन-कौन से हैं बच्चों, तो सबसे पहले देखिएगा, ये है शिवालिक रेंज, जिसको हम लोग भाबर और तेराई रेंज भी कहते हैं, भाबर और तराई रेंज भी कहते हैं। दूसरा है हमारा गैंगेटिक प्लेन, इसको हम लोग गंगा का मैदान या बिहार का मैदान भी कहते हैं। देखो हर टीचर अलग-अलग ढंग से पढ़ाएंगे, मैं कोशिश करूंगा हर एक जो हमारा समानार्थी होता है उन सबको भी आपको बताता चलूं। तो कोई अगर गैंगेटिक प्लेन बोल रहा है तो वो भी सही है, और बिहार का मैदान बोल रहा है तो भी सही है। उसके बाद थर्ड हमारा है वो हमारा होता है पठारी एरिया, और उसको हम लोग दूसरे भाषा में कहते हैं साउथ प्लेट्यू रेंज, और उसको हम लोग हिंदी में कहेंगे पथरी क्षेत्र, और भी कहाँ का, तो दक्षिण पठार का। तो इन चीज़ों को आज के वीडियो में हम लोग कवर करेंगे।
जिसमें आज मैं आपको कौन-कौन सा पॉइंट कवर कर पाऊँगा, क्योंकि देखिए हमारे पास एक घंटे का ही टाइम होता है और उस एक घंटे में ही हमको सारा कुछ बताना पड़ता है। तो आज हम लोग ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट कवर करेंगे। लास्ट का हमारा ये जो सदर्न पार्ट है, इस पार्ट को हम कवर आज नहीं करेंगे, ये हमारी इस वीडियो के सेकेंड पार्ट में कवर हो जाएगा बहुत ही आसानी से। तो आप हमेशा वीडियो पे बने रहिएगा, कुछ समझ में नहीं आए तो वीडियो को दोबारा देख सकते हैं, और अगर बाय the way कोई स्पेशल क्वेश्चन हो आपको तो हमसे आप हमारे व्हाट्सएप हैंडल साथ साथ में इंस्टाग्राम हैंडल पर भी आप हमसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। जब सबसे पहले हम लोग देखते हैं फिजियोग्राफिक डिवीजन, मतलब क्या, भौतिकी विभाजन। जो भौतिकी विभाजन बिहार का करा गया है वो तीन अलग अलग डिवीजन में किया गया है। देखिए सबसे पहला है हमारा शिवालिक रेंज। शिवालिक रेंज नाम से आप इसको समझिएगा, शिवालिक शिव से related, Shiv means related with कौन सा पार्ट, नदर्न पार्ट, ठीक है। इसके अंदर हमारे तीन स्पेशल, इस रेंज के अंदर तीन अलग अलग इंटरकनेक्टेड हमारे आ, मतलब रेंज हैं। सबसे पहला है हमारा रामनगर दून, जितने भी ये हैं सोमेश्वर रेंज, और साथ साथ तीसरा हमारा क्या है, हरा वैली। ये तीनों का तीनों हमारा कौन से प्रांत में है, इस प्रांत को भी ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि शिवालिक रेंज हमारे बिहार के किस एरिया में है। तो ये क्वेश्चन प्रीवियस पूछा गया था। तो शिवालिक रेंज आपको आज की वीडियो के बाद ये जो रेंज रिलेटेड प्रॉब्लम है गंगेटिक और साथ साथ में कौन सा शिवालिक, ये दोनों में आपको आज के बाद कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, आप ये बात ध्यान में रखिएगा। दूसरा हमारा क्या आता है बिहार का जो बिहार प्लेन है, जिसको हम लोग गंगेटिक प्लेन भी कहते हैं, उसमें दो पार्ट हैं। देखो गंगा बिहार के किस पार्ट से निकली है, आप यहाँ पे मैप में देख सकते हैं। गंगा बिहार के किस पार्ट में निकली है, तो वो बीच से क्रॉस की है, मतलब सेंटर पार्ट से। इसलिए बिहार का जो ये गंगेटिक मैदान है वो एक है नदर्न पार्ट वाला जो ऊपर का है और दूसरा है सदर्न पार्ट वाला नीचे का, और इसके बीच से हमारी गंगा नदी बहती है। और ये बहुत ज़्यादा फर्टाइल एरिया माना जाता है, एक्सेस फर्टाइल है, क्योंकि गंगेटिक प्लेन एरिया जो है हमारे बिहार का वो मैक्सिमम फर्टिलाइज्ड एरिया है, क्योंकि नदी बहती है और आपको पता होना चाहिए जिस जगह से नदी बहती है वहाँ बाढ़ भी आता है और खेती भी बहुत अच्छी होती है। उसके बाद the last one is southern plateau. अब सदर्न प्लेट्यू को हम लास्ट में क्लियर करेंगे क्योंकि ये थोड़ा डिफरेंट टाइप का है। इसकी नदियों के बारे में भी बात करेंगे और कौन-कौन सी नदियां हैं, पुनपुन जैसे हुई, ये सब नदी उधर पठारी एरिया की है और वो किस प्रकार से अपना योगदान करती है वो लोग हम लोग अपवाह तंत्र में पढ़ेंगे। लेकिन जहाँ इंपॉर्टेंट बनेगा मतलब रेंज भौतिक विभाजन में, वहाँ मैं आपको बताता चलूँगा। तो आ, ये जो शिवालिक रेंज है हमारा, सबसे पहले शिवालिक समझने से पहले समझिएगा, शिवालिक रेंज की शुरुआत जो होती है, ये हमारा येलोइश जो आप पॉइंट देख रहे हो, येलो टिंट जो है आपको, मैं आपको येलो करके ज़्यादा अच्छे से समझा पाऊंगा। ये जो आप येलोइश टिंट देख रहे हैं ये जहाँ से जहाँ तक गया हुआ है, मतलब सबसे पहले ये जो एरिया है हमारा, देखो आपको इसमें एक छोटा सा यहाँ पे आपको चेंज करना पड़ेगा, ये इस एरिया से आता है, यहाँ पे मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा येलो कर देता हूँ। देखो <clears throat> ओके, तो आप इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। ये हमारा कौन सा रेंज है, तो शिवालिक रेंज। देखो शिवालिक रेंज की शुरुआत होती है वो होती है हमारे कहाँ से, पाकिस्तान से शुरू होती है। पाकिस्तान से शुरू होते होते इसका स्टार्टिंग होता है पाकिस्तान का ये एरिया से, और फिर इंडिया में वो इंटर करता है पंजाब से होते हुए, उत्तराखंड के कुछ पार्ट को सट कर सटता हुआ हमारा उत्तर प्रदेश के ऊपरी हिस्सा को टच करते हुए लास्ट हमारा ये जो बिहार का एरिया है, यहाँ पर जो बिहारी एरिया है, बिहार का एरिया कौन सा, तो हमारा बिहार का जो एरिया है चंपारण का, पश्चिमी चंपारण, उसके ऊपरी प्रांत के पास में हमारा शिवालिक रेंज इंड करता है इंडिया में। उसके बाद शिवालिक रेंज ऊपर की तरफ बढ़ता है, बढ़ते हुए नेपाल से धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए ये भूटान तक चला जाता है। तो शिवालिक रेंज पर्वत श्रृंखला है और ये पर्वत श्रृंखला की शुरुआत हमारे पाकिस्तान से होती है और बिहार इंडिया में एंट्री करते हुए बिहार के कुछ प्रांत को टच करते हुए नेपाल में एंटर करती है और वह अपना अंत कहाँ करती है, तो भूटान में करती है। तो इस चीज़ को आप एकदम अच्छे से समझिएगा, क्योंकि देखो बहुत ज्योग्राफिकल टर्म्स इतने ज़्यादा हैं कि अगर आप ध्यान से नहीं समझोगे तो बाद में आप कंफ्यूज हो सकते हो। तो बिहार में किस एरिया में शिवालिक रेंज आता है, तो बिहार का जो चंपारण का एरिया है उसमें आता है। हम उसको भी आगे क्लियर कर रहे हैं बच्चों, आप उसको देखिएगा। देखिए हमारा <clears throat> यहाँ जो बिहार का आप मैप देख रहे हो, इसमें आप देखिएगा, ये मैं आपको येलो टिंट से दोबारा करके आपको दिखाता हूँ, आप इसको देखो। ये प्रांत जो हमारा है, आप देखो यहाँ नदर्न पार्ट से हम यहाँ से लेते हैं ये, फिर ये रामनगर और उसके बाद हमारा नेपाल में एंट्री होती है। तो ये देखो ये पर्वत श्रृंखला है। पर्वत हमेशा याद रखिएगा कोई ऐसा पत्थर कैसा नहीं होता है जो पृथ्वी के ऊपर रखा हुआ है। पर्वत जितना आपको ऊपर भी दिख सकता है पृथ्वी से, वो धरती के नीचे भी उसकी आ, मतलब उसका नींव होता है, उसका बेस होता है, जड़ होता है। तो और पर्वत का जो श्रृंखला होता है कहीं ऐसा आपको दिख सकता है जहाँ पे मिट्टी हो लेकिन उसके नीचे पठारी एरिया भी रहता है। तो ये जो प्रांत हमारा बनता है ऊपर का, मतलब कौन सा ऊपर का, तो चंपारण का जो ऊपरी एरिया होता है इसको हम लोग थ्री पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। और वो कौन कौन सा पार्ट है मैं आपको इस चीज़ को डिवीज़न को आगे बताऊंगा। लेकिन आज जो हम लोग डिवीज़न पढ़ रहे हैं उस डिवीज़न में आज हम लोग सिर्फ चंपारण वाले को देखेंगे और साथ में गंगेटिक प्लेन को देखेंगे। तो सबसे पहला हमारा कौन हो जाएगा, चलिए इसको हम आगे देखते हैं। तो हम लोग शिवालिक रेंज को तो समझ गए हैं कहाँ से कहाँ तक गई हुई है। अब देखिए इसका एक्सपेंशन के बारे में समझिए। The expansion of mountain region and Terai region is found in western Champaran. यह जो पर्वतीय क्षेत्र है, यह पर्वतीय क्षेत्र और जो तराई क्षेत्र होता है, इसका विस्तार बिहार के उत्तर पश्चिमी भाग में स्थित पंच पश्चिम चंपारण जिले में पाया जाता है। तो हम लोग पता है कि ऊपर होता है हमारा नॉर्थ, नीचे होता है हमारा साउथ, ये हो गया ईस्ट और ये हो गया हमारा वेस्ट।
तो आ, हमारा कहा गया है यहाँ पर क्या कि उत्तर पश्चिमी, उत्तर और पश्चिमी, तो उत्तर पश्चिमी मतलब आप देख सकते हो, अगर हम इसको डिवाइड इस प्रकार से करेंगे तो उत्तर पश्चिमी मतलब कौन सा एरिया, ये एरिया होगा हमारा, तो इसीलिए ये हो गया हमारा कौन सा नॉर्थ और ये हो गया साउथ। तो उत्तर पश्चिमी मतलब कि सेंटर पार्ट है, मतलब बिहार के इस पार्ट में ही हमारा चंपारण है और चंपारण के जिले में ही ये वाला जो पर्वतीय क्षेत्र है और पाया जाता है। हम लोग देख रहे हैं यहाँ पर जो बिहार का हमारा मैप है, इंडिया के मैप में इस जगह पे बिहार हमारा स्थित है और बिहार में चंपारण जो स्थित है वो हमारा कौन से पार्ट में है, तो वेस्ट नदर्न पार्ट में है, वेस्ट नदर्न पार्ट में है। तो ये वाला भैया आप बात ध्यान में रखिएगा। अब हम लोग देखते हैं इसमें जो हमारी तीन है, जो सोमेश्वर, हरहा और रामनगर, यह तीन जो हमारे प्रांत हैं उनको आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं, आप उसको ध्यान में रखिएगा। देखिए हमारे तीन कौन कौन से प्रांत हैं, मैं उस चीज़ को आपको नोट कर देता हूँ यहाँ पर कि समझने में आपको ज़्यादा है। देखिए सबसे पहला है हमारा सोमेश्वर और दूसरा है हमारा हरहा और तीसरा है हमारा रामनगर। राम, देखिए हम आधा English लिख रहे हैं आधा हिंदी लिख रहे हैं, इरेजर। ओके, नेक्स्ट है हमारा रामनगर। तो इस वाले प्रांत को हम लोग देखेंगे कौन कौन से कहाँ कहाँ पर स्थित है। तो देखो बच्चों यहाँ पर तो रामनगर क्लियर हमको दिख रहा है। देखिए रामनगर यहाँ से मतलब ये जो डिस्ट्रिक्ट है, ये मतलब सब, सब एरिया है, डिस्ट्रिक्ट नहीं कर सकते हैं, पश्चिम चंपारण ही डिस्ट्रिक्ट है। इस डिस्ट्रिक्ट पश्चिम चंपारण में यहाँ रामनगर क्लियर हमको दिखता है और ये रामनगर इस पोजीशन में है, सभी लोग को दिख रहा होगा। अब रामनगर के बारे में पता, अब सोमेश्वर कहाँ है, तो सोमेश्वर रेंज ये अपर मोस्ट रेंज है, ये ऊपर का जो एरिया है, ऊपर का जो आप ये एरिया देख रहे हो ये सोमेश्वर रेंज है, सोमेश्वर रेंज, आप इसको अच्छे से समझने की कोशिश कीजिएगा। उसके बाद जो रामनगर है, रामनगर सबसे नीचे आता है। उसके बाद सेकेंड जो हमारा है, सेकेंड ये रेंज इस तरीके से होगा। ये है हमारा कौन सा, हरहा, ये हरहा रेंज, हरहा रेंज के अंतर्गत आता है, ये जोन है उसका। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा रामनगर। तो रामनगर थोड़ा सा शुरू होता है इधर से सट करके, थोड़ा सटते हुए ये नीचे की तरफ आता है और ऐसे मतलब ये गौनाहा वाले एरिया के थोड़ा सा ऊपर भी टच करता है। तो देखो ये पर्वतीय श्रृंखलाओं का एक हिस्सा है, इसलिए थोड़ा विभिन्न प्रकार का विचित्र आपको दिख सकता है, लेकिन आपको बस इसको ये समझना है कि कौन सा एरिया कहाँ पर स्थित है।
तो आप हमेशा याद रखिएगा ये जो एरिया है ये थोड़ा सा ट्रायंगुलर एरिया टाइप का मिलेगा, इस प्रकार का एरिया है ये। और इस प्रकार के एरिया, एरिया में सबसे ऊपरी जो पार्ट है वो हमारा सोमेश्वर का एरिया है, उसके बाद जो सेंट्रल पार्ट है वो हमारा हरहा का एरिया है, और जो सबसे बॉटम का है वो हमारा रामनगर का है। आप इसको एकदम ध्यान में रखिएगा, सबसे ऊपर सोमेश्वर है, उसके बाद हरहा है, उसके बाद रामनगर है। फिर अन्य भी चीज़ें हैं, जैसे कि आपको पता होगी गंगा इधर से एंट्री करती है, इस पार्ट से हमारी गंगा। तो गंगा जो जहाँ पर से गंगा की एंट्री है उसके जो ऊपर का पार्ट है, मतलब ये ऊपर वाला पार्ट है, आप यहाँ पे इस चीज़ को हमने बताया, यहाँ पे फिर से आपको बताया था, इसको आप लोग तीन पार्ट में डिवाइड कर देना, वन टू एंड थ्री। सारे को नेम भी हम लोग कर लेते हैं। ऊपर वाला सबसे ऊपर का जो पार्ट होगा वो कहलाएगा हमारा कौन सा, सोमेश्वर। उसके बाद जो सेकंड वाला सेंटर वाला पार्ट होगा वो हमारा कहलाएगा हरहा, और जो सबसे नीचे वाला पार्ट होगा वो हमारा कहलाएगा रामनगर। ठीक है, और उसके बाद बात आती है हमारे ऊपर का एरिया, मतलब बिहार में जो बीच से गंगा उसको पार्ट मतलब दो पार्ट में बाइफर्केट की है, डिवाइड की है, तो ऊपर वाला एरिया हमारा नदर्न गंगेटिक प्लेन कहलाएगा, N O R T H E R N, northern Gangetic plain, Gangetic plain मतलब उत्तरी गंगा का प्लेन। और नीचे वाला जो पार्ट हमारा कहलाएगा वो हमारा कहलाएगा southern, S O U T H E R N, southern Gangetic plain. तो आप शायद यहाँ पर समझ रहे होंगे। और उसके बाद ये जो एरिया होता है नीचे, ये एरिया यहाँ तक, यहाँ तक नहीं सॉरी यहाँ तक का जो एरिया होता है, इस एरिया को हम लोग कहते हैं पठारी एरिया। ये हमारा पठारी एरिया है और इसको हम लोग कहेंगे plateau region, P L A T E A U, plateau region. तो समझने के लिए बहुत आसान है, फिर से मैं आपको समझता हूँ। सबसे ऊपर हमारा सोमेश्वर है, उसके बाद हरहा है, उसके बाद रामनगर है। उसके बाद गंगा के ऊपर वाला भाग को हम लोग नदर्न गंगाटिक प्लेन कहते हैं, मतलब उत्तरी गंगा का प्लेन, और नीचे वाले को हम लोग दक्षिणी गंगा का प्लेन कहते हैं। और सबसे नीचे जो ये एरिया है झारखंड से सटा हुआ, ये हमारा कौन सा एरिया हो जाएगा, तो ये हमारा पठारी एरिया होगा। देखिए यहाँ पर क्या कहा गया है, its total area is three nine hundred and thirty two square kilometre which is about one percent of the total area. मतलब जो ये एरिया है ये कितने ए, मतलब एरिया को ले रहा है, तो इसका कुल क्षेत्रफल 932 वर्ग किलोमीटर है, जो बिहार के कुल क्षेत्रफल का लगभग एक प्रतिशत है। उसके बाद है this area can be divided into three parts. इसके तीन विभिन्न भागों में इसको डिवाइड किया गया है। सबसे पहले है रामनगर दून। देखो इसको जो यहाँ पर बताया गया है ये टर्म ऊपर नीचे है, आप इसको मैनेज कर लीजिएगा। सबसे पहले रामनगर है तो रामनगर सबसे नीचे वाला एरिया है। उसके बाद सोमेश्वर है, सोमेश्वर हमारा कहाँ पर है, तो सोमेश्वर रेंज हमारा सेंटर सबसे ऊपर में है। और सबसे पहले दून घाटी, दून घाटी जो सबसे बॉटम वाला है वो है यहाँ पर मेंशन किया हुआ, जिसको हम लोग हरहा के भी नाम से जानते हैं।
अब सबसे पहले हम लोग अब देखेंगे हम लोग रामनगर दून को। रामनगर दून एरिया किस एरिया में है, तो रामनगर दून आप देख रहे होंगे जो हम लोग थ्री इक्वल पार्ट में डिवाइड किए थे उसमें रामनगर एरिया यहाँ पे बजाप्ता लिखा हुआ है। तो ये सबसे ऊपर वाला नहीं, ये सेंट्रल बीच वाला पार्ट होता है हमारा। अब इसके बारे में क्या कहा है, it is also called the south range. इसको हम लोग कौन सा रेंज कहते हैं, हम लोग साउथ रेंज कहते हैं। अब साउथ रेंज कहने के पीछे कारण क्या है, क्योंकि ये सबसे नीचे तक आया हुआ है। देख सकते हैं रामनगर का जो एरिया है वो बहुत नीचे तक आता है। देखो थोड़ा ज्योग्राफिकल टर्म्स हैं, इसको आप ध्यान से अच्छे से समझने की कोशिश कीजिएगा। देखो रामनगर तो एरिया यहाँ तक है, लेकिन इसमें सोमेश्वर भी आता है, सोमेश्वर भी कुछ पार्ट में है। तो सोमेश्वर एक्चुअली ऊपर वाला हिस्सा, सबसे ऊपरी हिस्सा जो है वो सोमेश्वर का हिस्सा है। और उसके बाद आती है हमारी हरहा घाटी। तो हरा घाटी इधर में है, ये नीचे वाला उसका सेकेंडरी पार्ट, और सबसे नीचे आता है हमारा रामनगर। तो ये जो रामनगर जो सबसे नीचे वाला पार्ट है, ये एक्चुअली रामनगर दून के नाम से भी जाना जाता है और इसको हम लोग साउथ रेंज भी कहते हैं। साउथ रेंज मतलब साउथ रेंज अब इसको कह सकते हो। It is a series of a small hills. इसमें क्या क्या देखा गया है, तो यहाँ पर छोटी छोटी पहाड़ियों की श्रृंखला आपको मिल जाएंगी, छोटी पहाड़ी की एक श्रृंखला मिलेगी, which are located in the south of the Harha river valley. अब मैंने बताया है ना आपको कि हरहा रिवर सेंटर का है, मतलब जो हरहा की जो ये रिवर वैली, हरहा जो ये सेंट्रल पार्ट वाला है, बीच वाला पार्ट, इसमें जो नदी बहती है उसके वो सदर्न पार्ट में आपको मिल जाएगा। मतलब सदर्न पार्ट मतलब नीचे वाला पार्ट में मिलेगा, इस एरिया में सदर्न पार्ट मतलब हरहा वैली रिवर के नीचे वाले पार्ट में। तो अब जहाँ नदी बह, नदी अगर जस्ट आप इसको देखिएगा ध्यान से, बाय the way नदी अगर इस एरिया में बह रही है तो इसके सदर्न पार्ट कौन सा हो जाएगा, तो इसका सदर्न पार्ट उसके नीचे वाला एरिया होगा। उसमें क्या है, यह 214 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। तो रामनगर दून हमारा कहाँ पे है, तो रामनगर दून ये मतलब सबसे नीचे वाला हमारा, रामनगर दून का मतलब हो गया सबसे नीचे वाला। और इसकी जो फैलावट है टोटल, ये फैलावट कितनी है, तो 214 वर्ग किलोमीटर। और इसकी अधिकतम ऊंचाई, यहाँ पर जितने भी छोटे मोटे आपको पहाड़ मिलेंगे, देखो इसको ऑलरेडी कहा गया है कि रामनगर दून में बहुत सारे पर्वत पठार आपको मिल पठार कर रहा हूँ, पर्वत श्रृंखला आपको छोटी छोटी पर्वत श्रृंखला मिलेंगी। लेकिन एक और कंडीशन कहा गया है कि वहाँ पर जो मैक्सिमम ऊंचाई है वो मैक्सिमम ऊंचाई हमारी कितनी है, 240 मीटर ही है, इससे ज़्यादा ऊंचाई वहाँ पे नहीं है। <clears throat> उसके बाद देखिए नेक्स्ट हमारा आता है, उसके बाद है हमारा सोमेश्वर रेंज। देखिए सोमेश्वर रेंज के बारे में समझिएगा। देखिए सोमेश्वर रेंज मैंने कहा है कि सोमेश्वर रेंज हमारा कहाँ पे है, तो सबसे ऊपर वाला एरिया है। सोमेश्वर रेंज हमारा कहाँ है, सबसे ऊपर एरिया है। और सोमेश्वर रेंज के बारे में क्या बात कही गई है कि ये ऊपर होने के साथ साथ यहाँ पर पर्वत दूसरे प्रकार के हैं। और देखो जितना पहाड़ के, देखो हमारा जो शिवालिक रेंज के नज़दीक जिस तरीके से जाएगा, तो जैसे जैसे शिवालिक से दूर जाएंगे वैसे वैसे पहाड़ का साइज छोटा होता जाएगा, और जैसे जैसे शिवालिक की तरफ बढ़ेंगे तो हमारा पहाड़ का भी साइज बड़ा होते जाएगा। तो यहाँ पर आप इस चीज़ को अच्छे से समझिएगा, कैसे, देखो बता रहा हूँ आपको। <clears throat> देखो यहाँ पे क्या हुआ, it is spread over 75 square kilometre. देखो ज़्यादा दूरी में ये नहीं फैला हुआ है, ये सिर्फ 75 स्क्वायर किलोमीटर है। और उसके बाद सोमेश्वर पर्वतमाला की अधिकतम ऊंचाई 880 है। तो हमेशा याद रखिएगा, सोमेश्वर, हरहा और रामनगर में देखा जाए तो सबसे ऊंची जो पर्वतमाला इसमें आपको छोटी छोटी पर्वतों में सबसे जो ऊंची मिलेगी वो 880 मीटर की ही मिलेगी। तो मतलब इधर जैसे से वो नज़दीक जा रहा है किसके, तो इस तरफ में आप अगर आगे बढ़ोगे तो यहाँ पे आपको कौन सा मिलेगा, इस एरिया में आपको मिलेगा शिवालिक रेंज। तो शिवालिक रेंज जो मिलेगा, तो शिवालिक रेंज के जैसे जैसे नज़दीक जाएगा तो पहाड़ की ऊंचाई भी बढ़ जाएगी। तो सोमेश्वर पर्वतमाला की अधिकतम ऊंचाई 880 है, इसको एकदम याद कर लीजिएगा। ये बिहार का उच्चतम बिंदु है। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट मिला, इसको आप रिमाइंड कीजिएगा कि सोमेश्वर पर्वतमाला बिहार की सबसे ऊंची उच्चतम सबसे ऊंची बिंदु में आता है। यह बिहार के उत्तर पश्चिम भाग में स्थित है। फिर से घूम करके आ गई, ये पूरा रेंज ही उत्तर पश्चिम में है। तो ये बिहार के किस एरिया में है, तो उत्तर पश्चिम में है। इसका शीर्ष भाग भारत और नेपाल के सीमा निर्धारण करता है। और ये जो आप देख रहे हो इस एरिया में, ये जो जगह है, मैं इसको रेड से आपको रिमाइंड करता हूँ, ये जो एरिया है ये नेपाल का एरिया है। नेपाल सटा हुआ है हमारा पश्चिम चंपारण के ऊपरी एरिया में। ये एरिया हमारा नेपाल का एरिया है और ये नेपाल के साथ बॉर्डर भी बनाता है। तो ये एरिया बॉर्डर बनाने का भी काम करता है, सीमा निर्धारण का भी काम करता है। नदियों ने इस क्षेत्र में कटाव के माध्यम से कई मार्ग बनाए और नदी के मदद से क्या यहाँ पर बहुत सारे रास्ते ही बन गए हैं। इसमें सोमेश्वर, भिखना थोड़ी और मारवात दर्रा प्रमुख है। अब बिहार में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट दर्रे हैं, तो बिहार में जो भी इंपॉर्टेंट दर्रे हैं वो आपको कैसे पता चलेगा, तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर आपको मिलेगा सोमेश्वर, उसके बाद है हमारा भिखना थोड़ी और द थर्ड इज मारवात। तो ये इंपॉर्टेंट दर्रे हैं। एक और क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है कि बिहार में महत्वपूर्ण दर्रे कौन-कौन से हैं। तो बिहार में महत्वपूर्ण दर्रे कौन-कौन से हैं, तो सबसे पहला यहाँ पर कौन सा दर्रा है, सोमेश्वर, उसके बाद है भिखना थोड़ी और उसके बाद है मारवात। तो ये इंपॉर्टेंट हमारे दर्रे हो गए। तो आप ये भी बात एकदम रट लीजिए ये सब चीज़ सोमेश्वर रेंज के बारे में। देखो सोमेश्वर रेंज सबसे ऊंचा रेंज के अंतर्गत भी आता है, इसीलिए इससे रिलेटेड क्वेश्चन आने के चांस भी होते हैं कि अब क्वेश्चन पूछ देगा सोमेश्वर और मत सोमेश्वर भिखना थोड़ी, सोमेश्वर का तो नाम नहीं देगा, भिखना थोड़ी और मारवात दर्रा बिहार में कहाँ स्थित है, तो आप डायरेक्ट उसका जवाब दीजिएगा ये हमारे कहाँ पे है, तो पश्चिम चंपारण में स्थित है और ये नेपाल से सटा हुआ है, याद रखने के लिए आपको। ये पास, पास मतलब ये दर्रा, दर्रा को English में पास भी कहा है, यह पास इस क्षेत्र में भारत और नेपाल के बीच एक कड़ी कड़ी के रूप में काम करता है। तो ये कड़ी होने का मतलब क्या कि इस पास के जरिए नेपाल से हिंदुस्तान में लोग क्या करते हैं, सामान का आवाजाही करते हैं, सामान हिंदुस्तान में भेज जाते हैं और हिंदुस्तान से सामान बाहर भेज जाते हैं। तो आप इसको एकदम देखो, ये सब इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये मिस नहीं कीजिएगा कि कौन-कौन से पास का इस्तेमाल किया जाता है हिंदुस्तान और नेपाल के बीच में ट्रेडिंग के लिए, तो वो है भिखना थोड़ी, माराबात और सुमेश्वर। सुमेश्वर नाम से ही आपको सिंपल पता चल जाएगा। उसके बाद है रामदून घाटी। रामदून घाटी के बारे में देखिए, देखिए रामदून घाटी मतलब रामनगर, आप इसको एकदम सोच लीजिए, रामनगर घाटी और रामदून घाटी इसी के अंतर्गत आते हैं, रामदून घाटी। और ये हमारा किस एरिया में है, तो इसी एरिया में, मतलब जितने भी आपको ये एरिया है ये इसी एरिया में आपको थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड होकर के मिलेगा। ये एकदम दिमाग में बिठा लीजिए। अब इसके बारे में क्या है, the location of Doon Ghati is between Ramdun and Someshwar. तो ऊपर में हमारा हो गया सुमेश्वर, सुमेश्वर ऊपर हमारा हो गया सुमेश्वर, और उसके बाद क्या हो गया, रामदून, ये हो गया नीचे में हमारा रामदून, और बीच में जो हो गया हमारा ये दून घाटी के भी नाम से जाना जाता है। तो इसकी स्थिति कहाँ पर है, तो इन दोनों के बीच में है, इन दोनों के बीच में हमारी इसकी, इसकी स्थिति है। फिर यहाँ पे क्या कहता है, the valley is formed by the Harah river is so it is called Hara valley. अब देखो ये जो वैली है इसमें वैली का, वैली का फॉर्मेशन कब होता है, तो आप इसको समझिएगा। अगर दो पर्वत हैं और पर्वत पर से तो पर्वत के ऊपर से तो नदियां नहीं बह सकती हैं, तो नदी को बहाने के लिए तो हमको एक ऐसा जगह की ज़रूरत पड़ेगी ना जो थोड़ा निचला हो, ऊंचे जगह से तो पानी बह नहीं सकता है। तो ये जो फॉर्मेशन हुआ है तो ऊंचे ऊंचे चोटियां, एक तो चोटी हमारा 880 का इधर हो गया सोमेश्वर में, और उसके बाद एक हो गया हमारा रामदून के एरिया में, दूसरा हमारा कौन सा हो गया रामदून के एरिया में। तो ये जो नीचे है तो इसमें हरा नाम की एक नदी भी बहती है, H A R H A, Harha, Harha river इसके बीच से बहती है, इसीलिए यहाँ पर इसका अलग नाम, मतलब दून घाटी का दूसरा नाम हरा वैली भी कहा जाता है, V A double L E Y. अब क्या, the length of this valley is about 24 kilometre, और ये जो वैली है इसकी जो लंबाई है बच्चों वो कितनी है, 24 किलोमीटर के करीब करीब है। तो मतलब इसकी लंबाई ज़्यादा नहीं है, 24 किलोमीटर बहुत ज़्यादा नहीं होती है, तो इसकी जो लेंथ है वो 24 किलोमीटर है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि इसका इस्तेमाल किस किस चीज़ के लिए किया जाता है। तो यहाँ जो नदी की नदी बह रही है उस नदी का एक इस्तेमाल सबसे पहले इस एरिया में खेती के लिए किया जाता है। मतलब जो रामनगर का एरिया है और सिंधौ, ये जो दो एरिया है यहाँ पर खेती के लिए प्रमुख है। देखिए सबसे पहली बात ये पहाड़ी एरिया है, तो पहाड़ी एरिया में खेती करना उतना आसान नहीं होता है। तो इसके लिए क्या किया गया है, बहुत सारे रिवर पहली प्रोजेक्ट का इस्तेमाल, मतलब बहुत सारे रिवर वैली प्रोजेक्ट बनाए गए हैं हराहर नदी, हरहा सॉरी हरहर रिवर पे। और हरहा रिवर माना जाता है इस प्रकार में एक मेन नर्व के रूप में। मतलब आपको पता होना चाहिए कोई भी एक कंट्री होता है उस कंट्री में सबसे इम्पोर्टेंट जो अगर बाय the way किसी कंट्री का सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कहा जाए क्या है, तो उसकी रिवर सिस्टम होती है। क्योंकि जितनी भी सभ्यता आप हिंदुस्तान में देखिएगा बच्चों, वो कहीं ना कहीं से किसी रिवर के ही बगल में उत्पन्न हुई है और सबसे ज़्यादा लोग उसी जगह पे रहते हैं जहाँ पे नदी रहता है। अगर किसी एरिया में नदी नहीं है तो उस एरिया में रिवर हो ही नहीं सकता है, ठीक है। तो ये जो दून घाट मतलब ये जो एरिया है, तो यहाँ पर ऐसा पठारी एरिया है तो लोग रह नहीं पाते थे, तो इसीलिए क्या किया गया है कि हरा रिवर के ऊपर में बहुत सारे रिवर वैली प्रोजेक्ट भी बनाए गए हैं। उसके बाद क्या है, this valley is slightly higher than the Gangetic plain. अब बात एक और चीज़ आती है, ये वैली जो है, अब इस वैली की मतलब वैली मतलब दो पर्वत श्रृंखलाओं के, छोटी-छोटी पर्वत श्रृंखलाओं के बीच का जो जगह है उसके बीच वाली जगह को हम लोग वैली कहेंगे। और इस वैली की एक कंडीशन है कि ये गैंगेटिक प्लेन से, मतलब गंगा का जो मैदान है उसके प्लेन से वो थोड़ी सी कैसी है, थोड़ी सी ऊंची है, हाई हायर है। <clears throat> ये गंगा मैदान से थोड़ी ऊंची है। अब गंगा मैदान से ऊंची होने का कारण एक और भी चीज़ है, क्योंकि देखो गैंगेटिक गंगा का एक छोटा सा आपको मैं मैप के जरिए बताता हूँ। रुकिए, एक आपको हम इस चीज़ को समझाते हैं मैप के जरिए, आप लोग रुकिएगा एक मिनट, लाइन होल्ड करना आप लोग, डिस्कार्ड। देखिए मैप के जरिए आपको समझाएंगे तो ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा। ड्रॉप बॉक्स, देखिए ये हमारा आ, बिहार का क्या है, तो बिहार का आप मैप देख रहे हैं, इसमें गैंगेटिक सिस्टम को बताया गया है। तो गैंगेटिक सिस्टम एक्चुअली ये ऊपर है, देखो ये है कैसे देखा जाएगा तो ये इस शेप का है, ये हो गया हमारा शिवालिक, और ये जो इस साइड हो गया ये हमारा हो जाएगा कौन सा, ये हमारा हो जाएगा पठारी, पठारी, ये पठारी एरिया, मतलब ये ऊपर का, मतलब बिहार का कंडीशन इस रूप में है, इस रूप में एक पेटी नुमा बना हुआ। बिहार का जो बिहार है, बिहार एक नदर्न साइड से पेटी नुमा है, और इसीलिए जितने भी नदियां बहती हैं हिमालय के तरफ से, वो एक न एक इधर से बहते बहते देखोगे सारी की सारी गंगा नदी में बहती है। और ये जो पेटी है ना, मतलब जो ये मतलब एक कटोरी नुमा है, तो इसके बीच से गंगा बहती है, इसीलिए ये बाहर भी ऊपर उठा हुआ है और इधर जो पठारी एरिया है ये भी ऊपर उठा हुआ है। तो दोनों जब उठ, ऊपर उठा हुआ है तो एक कप नुमा जो बन रहा है, इसलिए जितनी भी नदियां हैं इधर से बहने वाली घग्गर, गंगट, गंडक, बूढ़ी गंडक, बागमती, कमला, कोसी, महानंदा, और नीचे में सोन, पुनपुन, फागुल, क्यूल और अजय, सारी की सारी नदियां ना कभी भी इस तरीके इस तरफ में, मतलब इधर से इधर की तरफ नहीं बहती हैं, बल्कि सारी नदियां इधर से इधर बह रही, इधर वाली नदियां सब भी इधर की ओर ही बहती हैं और इस तरफ की नदियां भी घूम फिर करके इधर की ओर बहती हैं। तो आप इस चीज़ को अच्छे से समझिएगा कि गैंगेटिक प्लेन में जो नीचे यहाँ पे जो नदी बह रही है, तो गंगा हर नदी को अपने में मिलाते हुए आगे की ओर वेस्ट बंगाल की तरफ बढ़ता है।
तो ये वाला शायद पॉइंट आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए हम लोग ये वाले कंटेंट को देख रहे थे। रुक लो, बड़ा हो जाओ भाई। ये हम लोग कहाँ पे थे? ओके, हम लोग ये वाला पॉइंट देख रहे थे ना, रामदून देख रहे थे। अब ये बात आपको समझ में है कि गंगा घाटी के मैदान से थोड़ा ऊंचा क्यों है। देखो ऊंचा होने के पीछे सिर्फ एक कारण बनता है कि वहां पर ना, तो देखो ऊंचा होने के पीछे एक ही कारण है क्योंकि यहाँ पर पहाड़ी एरिया है। तो पहाड़ी एरिया के कारण क्या हो गया है, ये थोड़ा सा ऊंचा हो गया है, किसके, गंगेटिक प्लेन के बनिस्बत में। देखिए नेक्स्ट हमारा आता है क्या, तो गंगेटिक प्लेन के बारे में। गंगेटिक प्लेन समझने के लिए आपको यहाँ पे तीन अलग अलग मैप दिए हुए हैं और हम लोग समझेंगे गंगेटिक प्लेन कहाँ से कहाँ तक विस्तारित हो गया हुआ है। एक मिनट रुकना आप लोग बच्चों। ओके, देखिए यहाँ पर क्या है गंगेटिक प्लेन के बारे में। देखिए गंगेटिक प्लेन की शुरुआत कहाँ से हुई है, तो गंगा, गंगा का उद्गम स्थल गंगोत्री है और इसी एरिया में, मतलब ये एरिया से गंगा किधर की ओर बहती है, तो हमारे पूरब की तरफ बहती है। तो ये जो आपको एरिया दिख रहा है ये गंगा का हमारा कौन सा एरिया कहलाता है, तो गंगेटिक प्लेन कहलाता है, जिसमें गंगा आगे की ओर बहती है। तो अब देखा जाए इसकी शुरुआत कहाँ से होती है, तो गंगा हमारी उत्तर प्रदेश होते हुए और आगे बिहार से फिर वेस्ट बंगाल में जाकर के बंगाल के खाड़ी में गिरती है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि बिहार में एंट्री जो गंगा की हुई है वो कहाँ से हुई है, तो इस जगह से हुई है और धीरे धीरे वो बढ़ते हुए आगे की ओर बढ़ती है। और जितनी भी नदियाँ आसपास की हैं, चाहे वो घग्गर हो, गंडक हो, बूढ़ी गंडक हो, बागमती हो, कमला हो, कोसी हो, महानंदा हो, ये सारी नदी की यहाँ कौन सी, ये हमारी पहाड़ी नदी है। पहाड़ी नदी मतलब पर्वत से नेपाल की तरफ से आती है और ये एक न एक टाइम आगे बढ़ते हुए गंगा में मिलती है। एक छोटा सा आपको एमसीक्यू बता देता हूँ कि पूरे बिहार में सबसे ज़्यादा प्रोजेक्ट, मतलब जो गंगा पे प्रोजेक्ट होते हैं, सबसे ज़्यादा मात्रा में जो प्रोजेक्ट है वो हमारी गंडक नदी पर बना हुआ है। तो ये भी एक क्वेश्चन आ सकता है कि सबसे ज़्यादा प्रोजेक्ट किस पे है, तो गंडक पर है। और ये सब नदी हैं सोन, पुनपुन, फल्गु, क्यूल, ये सब भी नदियां हैं, लेकिन ये सब पठारी नदी हैं, इसीलिए ये ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं बनती है। और हमारे बिहार का ये जो एरिया है, बिहार का ये पठारी एरिया है, यहाँ पर खेती अच्छे प्रकार से नहीं हो पाती है, क्योंकि नदियाँ उतनी अच्छे से मतलब उर्वरकता को नहीं ला पाती हैं। बल्कि जो नदियाँ हमारी पहाड़ मतलब नेपाल के तरफ से आती हैं, शिवालिक रेंज के तरफ से, वो सब देखा जाए तो बहुत अच्छी नदियाँ होती हैं। ये बाढ़ तो लाती हैं, लेकिन बाढ़ लाने के साथ साथ ये बहुत ज़्यादा पैदावार भी कराती हैं। बिहार का शोक किसे कहा जाता है बच्चों, आप लोग जवाब दो, एक क्वेश्चन आपके लिए है। बिहार का शोक किसे कहते हैं, थोड़ा बात भी कर लेते हैं, जल्दी बताइए।
सी नदी।
बिहार का शोक किसे कहा जाता है?
कौन सी नदी?
कि बस एक चीज़ बहुत अच्छा लगता है, आप लोग ना शॉर्ट में बोल देते हो कि पूरा बोला करिए कोशी, यस नो वाला, यस और नो नहीं, ये वाई और एन नहीं। चलो कोई नहीं, कोई नहीं, कोई बात नहीं है, ऐसे ही मजाक कर रहा था। देखिए उसके बाद हम लोग देखते हैं यहाँ पर next, the extent of the plain is found from Nepal in the north of the Bihar to the border of Chota Nagpur in the south. देखो गैंगेटिक प्लेन के बारे में अगर बोला जाए कि इसका बॉर्डर कहाँ से कहाँ तक है, मतलब किस जगह से लेकर के, जी हाँ गायत्री आप सही बोल रही हैं, साक्षी भी सही बोली हैं, अलका भी सही बोली हैं, सजदा भी सही बोली हैं, साजिया भी सही बोली हैं, खुशबू भी सही बोले हैं, सब बच्चे लोग एकदम सही जवाब दिए हैं, मैंने देख लिया है। <clears throat> देखो यहाँ पर क्या है कि ये जो एक्सटेंट है, ये फैलाव जो है किसका, इस प्लेन का। इस प्लेन मतलब कौन सा प्लेन, गैंगेटिक प्लेन का। गंगा का, का जो मैदान है, गंगा का जो मैदानी एरिया है, उसमें जो फैलाव है वो कहाँ से कहाँ तक है। तो नेपाल इन द साउथ, हमारा जो ये साउथ के एरिया में देखा जाए तो नेपाल है, in sorry found from Nepal in north, sorry गड़बड़ बोल दिया मैंने, नेपाल कहाँ पर है, नॉर्थ में है, क्योंकि ऊपर हमारा नेपाल है और साउथ में हमारा झारखंड है, ईस्टर्न साइड में हमारा वेस्ट बंगाल है और वेस्टर्न साइड में हमारा कौन सा कौन सा राज्य है, यूपी, ये हमारा वेस्टर्न पार्ट में। तो नेपाल हमारा कहाँ पर है, नॉर्थ में, मतलब ये एरिया, मतलब गंगेटिक प्लेन का जो एरिया है उसकी शुरुआत यहाँ नेपाल के तरफ से हुई है और to the border of Chota Nagpur in the south. Chota Nagpur plateau, ये ये जो पहाड़ी एरिया है झारखंड का, ये छोटा नागपुर प्लेट्यू कहलाता है। और यहाँ पर साउथ में, मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक इस रूप में हमारे इस गंगा का जो प्लेन है, गंगेटिक प्लेन, ये है, ठीक है। अब नेक्स्ट हम लोग समझते हैं किस चीज को, the extension of the plain is about 96.27% of the total areas of Bihar. अब एक और महत्वपूर्ण पॉइंट ये आता है कि बिहार जो हमारा राज्य है, बिहार राज्य, इसमें गंगेटिक प्लेन का जो गंगा का जो मैदानी एरिया है वो कितना प्रतिशत योगदान अपने अंदर लेता है, तो वो लेता है छियानवे दशमलव दो सात प्रतिशत। अब आप खुद देख सकते हैं यहाँ पर ऊपर तो छोटा सा एक दशमलव कुछ परसेंट लिया, उसके बाद यहाँ पे जो पठारी है छोटा नागपुर प्लेट्यू, ये अब इतना को छोड़ के जितना बचा वो सारा का सारा गंगेटिक प्लेन के ही अंतर्गत आएगा। This plain is formed by sediment deposited by Gangas and its tributaries.
और ये जो प्लेन है, मतलब ये जो एरिया है वो किन के कारण बना है, तो ये बनने के पीछे कारण है ट्रिब्यूटरी। ट्रिब्यूटरी का अर्थ होता है वैसी नदियां जो किसी एक बड़ी नदी से मिलती हैं, तो सहायक नदियां कह सकते हैं आप उसको। तो जितने भी सहायक नदियां हैं, अब मैं आपको एक चीज़ समझाता हूँ, गंगा का ये पार्ट अगर बहुत बढ़िया तरीके से फर्टाइल होगा तो नदियां जहां जहां भी रहेंगी उसके आसपास का पार्ट भी फर्टाइल होते चलेगा। गंडक का ये पार्ट फर्टाइल होगा तो ये कुछ जगह तो अपने लेफ्ट और राइट दोनों लेगा। अब बूढ़ी गंडक है तो भाई ये भी कुछ जगह को अपना फर्टिलिटी के रूप में अच्छे से फर्टाइल करेगा। अब देखो जैसे कमला है, तो कमला सबसे, कमला को नहीं लेते हम कोसी को लेते हैं। ये नदी बहुत ज़्यादा मतलब हिंदुस्तान बिहार में ना हंगामा खड़ा करती है, एकाएक सूखी रहेगी सूखी रहेगी, एकाएक एकदम उसमें बहुत सारे पानी बढ़ जाता है। तो देखो ये इतने पार्ट को अगर फर्टाइल कर रही है तो ये भी बगल की नदी को भी उसको फर्टाइल करेगी। तो फर्टिलिटी, बिहार में फर्टिलिटी के लिए जो मेन कारण बनते हैं वो नॉर्थ साइड के, मतलब नॉर्दर्न पार्ट के जितनी भी नदियां हैं वो बनती हैं। आप इसको एकदम दिमाग में बिठा लो कि सबसे ज़्यादा फर्टाइल एरिया पूरे बिहार में नॉर्दर्न पार्ट है, सदर्न पार्ट उतना ज़्यादा फर्टाइल नहीं होता है। यहाँ आपको अच्छे अच्छे ओर्स मिल जाएंगे, आयरन ओर, आयरन ओर करें, मैंगनीज मिलेगा, बॉक्साइट मिलेगा, ये जितने भी ज़मीन से निकले वाले खनिज पदार्थ होते हैं वो इस एरिया में पाया जाता है। और नीचे आपका जो झारखंड हमसे अलग हो गया, वहाँ तो आपको पता होना चाहिए कोल मिलता है, बहुत सारे मैग्नीजाइट और पता नहीं कौन कौन से खनिज मिलते हैं। खनिज वाला जब हम लोग क्लास करेंगे उसमें आपको मैं उन चीज़ों को क्लियर करूँगा। तो देखो सिंपल आपको एक बात याद रखना है यहाँ पे इन इस वाले पॉइंट में कि बिहार में 96.27% हमारा किसका है, तो 96.2% से हमारा बिहार कवर का गंगेटिक एरिया कवर करता है। और इस एरिया का फॉर्मेशन के पीछे कारण क्या है, सेडिमेंट्स जो बह करके आते हैं। सेडिमेंट्स मतलब छोटे छोटे पार्टिकल्स जो गंगा के गंगा के में उनकी सहायक नदियों के द्वारा बह कर आते हैं, उनके कारण। और उनके ट्रिब्यूटरीज, ट्रिब्यूटरीज मतलब और भी छोटे-छोटे जो झरने होते हैं या फिर छोटी-छोटी नदियां होती हैं या फिर आप कह सकते हो उसको कैस्केड्स कहते हैं, वो सब है, उनके जो धीरे-धीरे बहाव आता है एक दूसरे से मिलते चलता है, उसके कारण ये प्लेन का निर्माण हुआ है। उसके बाद है गंगेटिक प्लेन को यहाँ पर आप अच्छे से समझ सकते हैं कौन-कौन सा गंगेटिक प्लेन, ये पूरा का पूरा यहाँ से ये जो एरिया है मतलब इसको और इसको छोड़ करके, ये पार्ट को छोड़ के जितना भी एरिया है ये गंगेटिक प्लेन के अंतर्गत आता है। और यहाँ पे याद रखने का कुछ कुछ कंडीशन है, इस सारे कंडीशन को देख लो आप, ये सब याद करिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट बनेगा। The slope of the plain is only six centimetre per centimetre. देखो जो गंगा का जो प्लेन है, अब यहाँ पर ज़्यादा ऊबड़ खाबड़ नहीं, ये एरिया छोड़ दीजिएगा, मैं आपको पहले बता रहा हूँ, ये तीन पार्ट में एक दो और तीन, इस तीनों को छोड़ दीजिएगा। उसके बाद का जो एरिया है यहाँ पर आपको पता है सबसे 880 मीटर का ऊंचाई का, यहीं पर आपको पहाड़ मिल जाएगा, छोटी छोटी पर्वतीय श्रृंखला मिलेंगी जो अस्सी, आठ सौ अस्सी मीटर की ऊंचाई तक है। लेकिन इसके बाद का जो ये पार्ट बनता है, यहाँ से लेकर के ये पूरा पार्ट, आप इस पार्ट में देखिएगा तो ये जो ढाल है ये मात्र छः सेंटीमीटर प्रति किलोमीटर है, सिक्स सेंटीमीटर पर किलोमीटर, मतलब बहुत ज़्यादा ढलाव भी नहीं है। मतलब जो नदी की प्रवाह होगी वो सामान्य रूप से होगी। अगर बाय the way किसी जगह का नदी ढाल बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो उस केस में समस्या क्या आ सकती है बच्चों कि ज़्यादा ढाल रहेगा तो वहाँ की नदियाँ तुरंत में पानी उनमें भरेगा, तुरंत में पानी सूख जाएगा, जल्दी से बाढ़ आएगा, जल्दी से बाढ़ खत्म भी हो जाएगा। लेकिन बात ये क्या है कि ये जो गंगा का ऊपरी तराई एरिया है वहाँ पे ढाल बहुत कम है, इसलिए पानी अगर आ जाता है तो वो पानी जल्दी यहाँ से निकलता भी नहीं है। अगर बाढ़ आ गया तो बाढ़ जल्दी ख़त्म भी नहीं होता है। और ये पार्ट जो है ये हमारा हिमालय से, हिमालयन रिवर है, ये जितनी नदियाँ हैं ये हिमालय से निकली हुई हैं, इसीलिए इसमें पानी हमेशा रहता है, ये कभी सूखती नहीं है। कम हो जाएगा लेकिन सूखेंगी कभी नहीं। लेकिन इधर की नदियाँ सूख भी जाती हैं, जैसे ये फाल्गु नदी है ये सूख जाती है, पुनपुन नदी कम धीरे बहने लगती है, लेकिन इधर की नदियाँ हमेशा बहती रहती है। कोसी का प्रवाह इतना ज़्यादा हो जाता है कि हमारा जो एरिया दरभंगा का एरिया है वो पूरा का पूरा कोसी के मार से हर साल डूब जाता है। लेकिन यहाँ पर पैदावार भी हमारी फसल चावल की बहुत अच्छी होती है। उसके बाद है this is the reason that sorry this is the reason that the situation of water logging is found during the monsoon period. यही एक कारण है कि जब मानसून आता है, मानसून में क्या होगा कि जितने भी मतलब जो बादल होते हैं जो हमारे बंगाल की खाड़ी से उठते हैं वो धीरे धीरे उठ करके आते हैं किस तरफ में, हमारे हिमालय के तरफ में। और हिमालय की ऊंचाई इतनी ज़्यादा है कि बादल वहाँ से नेपाल चाइना के तरफ जा नहीं पाता है, इसीलिए वहाँ पे जाके वो बरस जाते हैं। तो बरसात के कारण जो भी नदियों में पानी का प्रवाह होता है, इसलिए वाटर लॉगिंग मतलब कि यहाँ जल जमाव बहुत ज़्यादा हो जाता है और बाढ़ की परिस्थिति भी इसी कारण से बनती है। उसके बाद है इस मैदान की समुद्र तल से ऊंचाई 60 से 120 मीटर जबकि गहराई 1000 से 1500 मीटर है। अब समुद्र तल से अगर ऊंचाई देखा जाए तो ज़्यादा नहीं है, लेकिन यहाँ समुद्र तल से ऊंचाई गहराई यहाँ पर कितनी है, 1000 से 1500 मीटर के बीच में। तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन बस ध्यान रखने के लिए आप इस फैक्ट को ध्यान दिमाग में रखना। गंगा नदी के अनुसार यह विशाल मैदान दो भागों में विभाज विभाजित किया जाता है। और गंगा नदी में आपको बता दिए हैं, देखो गंगा बीच से, बिहार के बीच से गंगा बहती है और ये शेप है, मतलब बिहार का बीच का मतलब पार्ट ये समझिएगा, ये वाला पार्ट हो गया हमारा नॉर्थर्न और ये नदर्न, सॉरी नॉर्थर्न नहीं नदर्न, और ये वाला पार्ट हो गया सदर्न। नदर्न पार्ट से जितनी भी हिमालयन रिवर है वो बह के आती है और सदर्न पार्ट से हमारी पठारी रिवर्स बह के आती है और सारी की सारी मिल जाती है किसमें, तो हमारी गंगा में मिलती है। घूम फिर करके बात कहाँ पर आई कि मिलना है भाई, आओ किधर से भी, आप मिलोगे कहाँ, गंगा में ही आकर के आप मिलोगे।
इसीलिए इस गंगा के दोनों भाग को नॉर्थर, नॉर्दर्न और नदर्न और सदर्न, मतलब उत्तर और दक्षिणी भाग में डिवाइड किया गया है। अब देखिए हम अपने क्लास को यहीं पे अंत कर रहे हैं, लेकिन इस अंत करने से पहले आपसे कुछ और एक और चीज़ हमको पूछना है। आप लोग अपना राय दीजिएगा। पहले आपको मैं बता देता हूँ मैं क्या करने वाला हूँ। आप लोग जैसा कहिएगा आपके हिसाब से भी थोड़ा सा हम चलेंगे, लेकिन आपके विचार को मैं लेना चाहता हूँ। विचार हम ये ले रहे हैं कि हमारा बिहार का स्पेशल तो अच्छे तरीके से चल रहा है, लेकिन हमारा और पेपर से जैसे हमको पॉलिटी भी पढ़ना होता है, तो ऐसा करते हैं बच्चों कि हम लोग एक रूटीन बना लेते हैं। रूटीन में क्या रहेगा कि हम पॉलिटी को भी साथ साथ लेके चलें, क्योंकि एक ही Paper पढ़ते रहेंगे तो मज़ा ख़त्म हो जाएगा। अब और पॉलिटी में हमको जितना जल्दी से जल्दी हो हमारी जो पॉलिटी की बुक है उससे हम लोग कंप्लीट भी करेंगे। तो आपका क्या कहना है, क्या रूटीन एक सेटल कर दें जिसमें ये चीज़ रहेगा कि किस दिन कौन सी क्लास रहेगी? और जैसे आज का क्लास हमारा पहले ख़त्म हो गया है तो इसमें हम क्या करेंगे, थोड़ा सा करंट अफेयर को भी ऐड कर लेंगे। जैसे कि बाय the way किसी दिन मैं क्लास ले रहा हूँ, हो सकता है वो क्लास पूरे एक घंटा का ना हो, उस एक घंटा में थोड़ा टाइम बच जाता है, तो उस केस में हम क्या करेंगे, करंट अफेयर भी आपको बीच में ही बता देंगे, मतलब शुरू में नहीं बताएंगे, हमेशा कोशिश करेंगे करंट अफेयर को लास्ट में लेने का। करंट अफेयर आप खुद से भी पढ़ने का कोशिश कीजिएगा। तो आप क्या कहते हैं, ऐसा करेंगे तो ठीक रहेगा कि अगर क्लास चल रही है और बीच में ख़त्म हो जाए तो उसमें हम करंट अफेयर ऐड कर दें, या करंट अफेयर के लिए एक अलग क्लास लेके आएंगे, वो आपको पसंद होगा। आप प्लीज़ मेरे को ये बता दो। हाँ, रूटीन कर दीजिए, क्लास नाइट में मॉर्निंग में स्कूल होता है। हाँ देखिए साक्षी, आप ये बात याद रखिएगा, हमारे पास सिर्फ आठ बजे से नौ बजे के बीच में ही टाइम है। इस टाइम में मैं इससे पहले मतलब मूवी वगैरह देखा करता था, लेकिन अब से बच्चों को मैं पढ़ाता हूँ। तो आप लोग याद रखना कि आठ से नौ में ही आपको मैं मिलूंगा, चाहे आज मिलूं चाहे आज से एक साल बाद पढ़ाते हुए मिलूं, ये टाइम चेंज नहीं होगा इन एनी सर्कमस्टांस, मैं टाइम नहीं बदल सकता हूँ। मॉर्निंग में पॉसिबल नहीं है क्योंकि मॉर्निंग में मेरी खुद की पढ़ाई रहती है। ठीक है, आप लोग रूटीन। और हाँ, एक और चीज़ पूछ रहे हैं कि जो लोग English मीडियम वाले हैं, जो बच्चे, उनको अब तो समस्या नहीं ना आ रही है, क्योंकि मैं English हिंदी दोनों में कर देता हूँ। बताइए, अब समस्या नहीं ना है कि प्योर English में रहता है या प्योर हिंदी में रहता है, मैं English हिंदी दोनों दे रहा हूँ, लैंग्वेज रिलेटेड बैरियर नहीं आ रहा है। ठीक है, अब बात आती है टेस्ट की। देखो टेस्ट में एक छोटी सी प्रॉब्लम आई है जिसके कारण मुझे सारा टेस्ट डिलीट करना पड़ गया टीचमिंट का। देखो प्रॉब्लम ये आ रही है बच्चों की जो टेस्ट हम बना के सर्वर में डाले थे टीचमिंट के, वो क्या हुआ कि टीचमिंट वालों ने उसको रिजेक्ट कर दिया। रिजेक्शन के पीछे कारण क्या था कि वो टेस्ट मैंने एक दिन का दिया था, मतलब 24 घंटा का वैलिडिटी का मैंने गलती से टेस्ट लगा दिया था। मेरी समझो तो उस टेस्ट को छः टेस्ट मैंने बनाया था, उसको डालने में उसमें करीब करीब तीन से चार घंटे लगे थे मुझे, और सारी मेहनत मेरी बेकार चली गई थी। Would you please inform all students today I am not able to cause.
ओके ओके सर, अ, मैं इस चीज़ को इन्फॉर्म कर देता हूँ बच्चों को अभी तुरंत, आप बेफिक्र रहिए, आप एकदम टेंशन मत लीजिए। अभी मैं बच्चों को अभी थोड़ा देर में करंट पढ़ाऊंगा, थोड़ा देर आगे तक करंट भी हम उन बच्चों को पढ़ा देंगे, तो आप बी फ्री, बी फ्री रहिए सर, आप टेंशन मत लीजिए, मैं कर दूंगा, ठीक है, बता देता हूँ। वैसे मैं बता दे रहा हूँ सभी बच्चे लोग, आप समझिएगा, कृष्ण सर का एक नोटिफिकेशन आया है, वो बता रहे हैं क्या कि आज के दिन उनके पास कुछ अनएक्सपेक्टेड बहुत ही अर्जेंट कार्य आ चुका है, जिनके कारण वो आगे वाली क्लास, मतलब जो क्लास हमारे कृष्ण सर की होती है नौ बजे से लेकर के दस बजे तक, उसमें वो आ नहीं पाएंगे क्योंकि कुछ अनएक्सपेक्टेड काम उनको आ चुका है। और जो आज का क्लास है वो संडे को इवनिंग में दे दिया जाएगा बच्चों, आपका जो अगला संडे आ रहा है उसमें आपको ये वाली क्लास मिल जाएंगी। तो प्लीज़ सारे बच्चों लोग थोड़ा कोऑपरेटिव बनिए, कभी कभार हम टीचर को भी काम आ जाता है क्योंकि हम लोगों को बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी भी रहता है। जैसे आप लोग को पढ़ाना हमारे रिस्पॉन्सिबिलिटी में है बच्चों, the same हम लोगों के पास रिस्पॉन्सिबिलिटी है अपने फैमिली की भी। तो थोड़ा सा आप लोग कोऑपरेटिव बनिएगा हमेशा हम लोग के लिए, क्योंकि ये सर्विस हम दिल से आपके लिए लेके आते हैं, कोई प्रेशर में नहीं लाते हैं, क्योंकि आप लोग हमारे एकदम चहेते बच्चे सब हो, याद रखना है इस चीज़ को, ठीक है। तो please be cooperative with us, we will also give you good education, याद रखना, ये वादा है हम लोग का। तो देखो बच्चों, आज का क्लास हम लोग यहाँ पे ख़त्म कर रहे हैं, लेकिन ये Geography ख़त्म हो रही है। अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं क्या, तो अभी हम लोग करंट को थोड़ा सा पढ़ेंगे, याद ध्यान, ध्यान रखिएगा। सब बच्चे लोग thanks बोलो सर को, हमारे बीके जो है वो कृष्ण सर है, सभी बच्चे उनको thanks बोलिए जल्दी से। हाँ साक्षी क्वेश्चन पूछ सकती हैं, पूछिए जी, आप लिख के पूछो, बोल के पूछो, कोई इशू नहीं, आप पूछ सकती हो। पूछिए बच्चों, क्या पूछ रहे हैं? नहीं साक्षी कुछ पूछ रही थी, पूछिए बाबू क्या पूछ रही हैं। पीएससी में आप देखिए साक्षी, आपका पीएससी किस स्टेट का है आप मुझे ये बताइए। आप Bihar PCA public service commission दे रही हैं, ये पीएससी होता है या पीसीएस होता है, ये ध्यान दो, तो पब्लिक सर्विस कमीशन होता है ना, BiharPublicServiceCommission. तो पीएससी में, बिहार के पीएससी में अटेम्प्ट, हाँ ये पहले बताइए कि हाँ बिहार पीएससी में देखो, बिहार पीएससी में देखा जाए ना तो आपको आ, ये बात देखो, आप पर यहाँ पे पूछ रही हैं, आप हमसे व्हाट्सएप पे पूछ लीजिएगा, क्योंकि उसमें कुछ कंडीशंस होती हैं रिजर्वेशन के ऊपर भी। फीमेल रिजर्वेशन अलग होती है, S C S T O B C की रिजर्वेशन अलग होती है। तो आप बेटर है आप मेरे व्हाट्सएप वाले ग्रुप में अगर हो तो व्हाट्सएप वाले ग्रुप में आप मेरे से पूछ लीजिएगा, मैं आपको बता दूंगा। ये, आ, ये पर्सनल क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है। वहाँ मैं, क्योंकि यहाँ पे ओपन क्लास है, यहाँ पे उन सब चीज़ों पे मैं चर्चा नहीं करूँगा बच्चों, ठीक है। व्हाट्सएप वाला नंबर तो आप लोग के पास होगा ना?